कक्षा छे की हिंदी की पाठे पुस्तक बाल राम कथा अवद पुरी में राम ये कथा अवद की है और बहुत पुरानी है अवद में सर्यू नदी के खिनारे एक अतिसुंदर नगर था अयोध्या सही अर्थों में दर्शनी हैं देखने लायक भव्यता जैसे उसका दूसरा नाम हो अयोध्या में केवल राजमहल भव्य नहीं था उसकी एक-एक इमारत आलिशान थी आम लोगों के घर भव्य थे सडकें चोड़ी थी सुन्दर बाग ववीचे पानी से लबालब भरे सरोवर खेतों में लहराती हरियाली हवा में हिलती फसलें सरियो की लहरों के साथ खेलती थी अयोध्या हर तरह से संपन्न नगरी थी संपन्नता कोने अंत्रे तक बिखरी हुई सभी सुखी, सब सम्रित दुख और विपन्नता को अयोध्या का पता नहीं मालूम था या उन्हें नगर की सीमा में प्रवेश्की अनमती नहीं थी पूरा नगर विलक्षन था अद्भुत और मनोरम उसे ऐसा हो नहीं था वह कोसल राज्ये की राजधानी था राजा दशरत वहीं रहते थे उनके राज में दुख का भला क्या काम राजा दशरत, कुशल युद्धा और न्याय प्रिये शासत थे महराज अज के पुत्र महराज रगु के वन्शज रगुकुल के उत्तरादिकारी रगुकुल की रीति नीति का प्रभाव हर जगा दिखाई दीता था सुख समर्दी से लेकर बात विहवार तक लोग मर्यादाओं का पालन करते थे पवित्रता और शान थे हर जगा थी नगर में भी, लोगों की मन में भी राजा दशरत ये शस्वी थे उन्हें किसी चीज की कमी नहीं थी राज सुख था, कमी हुने का प्रश्ण ही नहीं था लेकिन उन्हें एक दुख था, चोटा सा दुख मन के एक कोने में चीपा हुआ वह रह रह कर उभर आता था उन्हें सालता रहता था उनके कोई संतान नहीं थी आयू लगतार बढ़ती जा रही थी उनकी तीन राणिया थी कौशल्या, सुमित्रा और कैकई राणियू के मन में भी बस यही एक दुख था संतान की कमी जीवन सुना सुना लगता था राजदश्रत से राणियू की बातचीत प्राय इसी विशे पर आकर रुख जाती थी राजदश्रत की चिंता बढ़ती जा रही थी बहुत सोच विचार कर महराजदश्रत ने इस संबंध में वशिष्ट मुनी से चर्चा की उन्हें पूरी बात विस्तार से बताई रगुकुल के अगली उत्राधिकारी के बारे में अपनी चिंता बताई मुनी वशिष्ट राजदश्रत की चिंता समझते थे उन्होंने दश्रत को यग्य करने की सलह दी पुत्रेष्टी यग्य महरशी ने कहा आप पुत्रेष्टी यग्य करें महराज आपकी इच्छा अवश्य पूरी होगी यग्य महान तपस्वी रिश्य श्रिंग की देख रेख में हुआ पूरा नगर उसकी तैयारी में लगा हुआ था यग्य शाला सरीव नदी के किनारे बनाई गई यग्य में अनेक राजाओं को निमंत्रित किया गया तमाम रिशी मुनी पधरे शंख ध्वनी और मंत्र चार के बीच एक एक करसब ने आहोते डाली अंतिम आहोते राजा दशरत की थी यग्य पूरा हुआ अग्य के देवता ने महराज दशरत को आशिरवाद दिया कुछ समय बाद दशरत की इच्छा पूरी हुई तीन रानिया पुत्र वती हुई महराणी कौशल्या ने राम को जन दिया चैत्र मह की नभमी के दिन रानी सुमित्रा के दो पुत्र हुए लक्षमन और शत्रुगन रानी कह गई के पुत्र का नाम भरत रखा गया राज महल में खुशी छा गई नगर में बधाईयां बजने लगी मंगल गीत गाए गए हर ओर खुशी उत्सब जैसा द्रिश्य राजा दशरत प्रसन थे उनकी मनो कामना पूरी हुई प्रजा प्रसन थी कि दशरत की चिंता दूर हुई नगर में बड़ा सामार हो आयोजित किया गया धूम धाम से आयोजिन में दूर दूर से लोग आये राजा दशरत ने सबको पूरा सम्मान दिया उन्हें कपड़े अनाज और धन देकर विदा किया चारों राजकुमार दीरे दीरे बड़े हुए वे बहुत सुन्दर थे सुदर्शन साथ खेलने निकलते तो लोग उन्हें देखते रह जाते आखें उनसे हटती ही नहीं थी चारों भाईयों में आपस में बहुत प्रेम था वे अपने बड़े भाई राम की आज्या मानते थे खेल कूद में लक्षमन प्रायर राम के साथ रहते भरत और शत्रुगुन की एक अलग जोड़ी थी और बड़े होने पर राजकुमारों को शीक्षा देक्षा के लिए भेजा गया उन्होंने कुशल और अपनी विद्या में दक्ष गुरुजनों से ज्ञान अर्जित किया शास्त्रों का अध्ययान किया शस्त्र विद्या सीखी चारों राजकुमार कुशागर बुद्धी थे जल्दी ही सब विद्याओं में पारंगत हो गए राम इसमें सर्वो परी थे उन्हें कई अन्य गुण भी थे विवेक, शालीन दा और न्याय प्रिय दा राजा दश्रत को राम सबसे अधिक प्रिय थे जियेश्ट पोत्र होने के कारण और इन मानविय गुणों के कारण भी राजकुमार कुछ और बड़े हुए विवायोग्य नगर में इसकी चर्चा होने लगी महराज दश्रत भी ऐसा ही चाहते थे अपनी संतानों के लिए सुयोग्य वध हुए परिजनों में चर्चा पहले से ही हो रही थी बाद में पुरोहितों को भी इसमें शामिल कर लिया गया अयोध्या का राजमहल एक दिन ऐसी ही चर्चा चल रही थी गेहन मंत्रना तभी एक द्वार पाल घबराया हुआ अंदर आया उसने सूचना दी कि महर्शी विश्वामित्र पधारे है महराज दश्रत अतकाल अपना आसन चोड़ कर खड़े हो गए द्वार की और बढ़े महर्शी की अगवानी करने उन्हें लेकर दरबार में आये विश्वामित्र को उचा आसन दिया गया विश्वामित्र कभी स्वयम राजा थे बहुत बड़े और बलचाली बाद में अपना राजपार्ट छोड़ दिया सन्यास क्रहन कर लिया जंगल चले गए वहीं उन्होंने अपना आश्रम बनाया उसे उन्होंने सिध्धाश्रम नाम दिया महर्शी के स्वागत सत्कार के बाद दशरत ने कहा महर्शी आज्या दें मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ आप अपने मन की बात कहिए आपकी आग्या का पूरी तरह पालन होगा राजन, मैं जो मांगने जा रहा हूँ उसे देना आपके लिए कठिन होगा आप आग्या दीजे महर्शी मैं उसे पूरा करने के लिए तत्पर हूँ बिलकुल नहीं हिचकूंगा मैं सिद्धी के लिए यग्य कर रहा हूँ अनुष्ठान लगभग पूरा हो गया है लेकिन दो राक्षस इसमें बाधा डाल रहे हैं मैं जानता हूँ कि उन राक्षसों को केवल एक ही व्यक्ति मार सकता है वहराम हैं आप अपने जेश्ट पुत्र को मुझे दे दें ताकि यग्य पूरा हो विश्वमित्र ने कहा दशरत पर जैसे बिजली केर पड़ी वह अचकचा गए उन्हें उमीद ही नहीं थी कि मुनिवर उनसे राम को मांग लेंगे उनके जेश्ट पुत्र उनके सबसे प्रीय दशरत चिंता में पड़ गए विश्वमित्र दशरत की दुविधा समझ रहे थे उन्होंने कहा मैं राम को केवल कुछ दिनों के लिए मांग रहा हूं यग्य दस दिन में संपन्न हो जाएगा महराज दशरत दुखी हो गए पुत्र वियो की आशंका से काप उठे दरबार में सननाटा चागया दशरत की दशा देख कर बंत्री चिंतित थे पर चुप थे महर्शी वशिष्ट शांत थे इतने में दशरत काप कर बिहोश हो गए होश आया तो दर ने उन्हें फिर जखड लिया मुर्चित होकर फिर गिर पड़े संग्य शून्य पड़े रहे महर्शी विश्वमित्र का क्रोध बढ़ता जा रहा था दरबार सशंकित था किसी अनिष्ट की आशंका से वे कुछ समझ नहीं पा रहे थे महर्शी और महराज के बीच संबाद में कुछ बोलना उचित भी नहीं था मुने वशिष्ट चुपचाप आकर महराज दशरत के पास खड़े हो गए थोड़ी देर बाद दशरत उठे स्वैम को संभालते हुए उन्होंने महर्शी से विन्नती की महामनी मेरा राम तो अभी सोला वर्ष का भी नहीं हुआ है वह राक्षसों से कैसे लड़ेगा राक्षस माया भी है वह उनका चल कपट कैसे समझेगा उन्हें कैसे मारेगा इससे अच्छा तो यही होगा कि आप मेरी सीना ले जाएं मैं स्वयम आपके साथ चलूँ राक्षसों से युद करूँ महर्षी विश्वा मित्र ने कोई प्रतिक्रिया व्यक्त नहीं की क्रोधित थे पर उसे व्यक्त नहीं कर रहे थे उन्हें अपने यग्य के नियम याद थे क्रोध करने से यग्य खंडित हो जाता अनुष्ठान अधूरा रह जाता मैं राम के बिना नहीं रह सकता महामुनी एक पल भी नहीं आप राम को छोड़कर जो चाहे मांग लें उसी मत ले जाएए मैं राम को नहीं दूँगा बिलकुल नहीं वह मेरे बुढ़ापे की संतान है मैं उससे बहुत प्रेम करता हूँ महरशी का क्रोध भवक उठा दरवार, मंत्रिगन और रिशी मुनी सकते में आ गए आप रगु कुल की रीती तोड़ रहे हैं राजन वचन दे कर पीछे हट रहे हैं यह बरताव कुल की विनाश का सूचक है आप जानते हैं कि मैं स्वयम दुष्ट राक्षसों का संगार कर सकता था लेकिन मैंने सन्यास ले लिया है अगर आप राम को नहीं देंगे तो मैं यहां से खाली हाथ राट जाऊंगा बात बिगड़ती देखकर मुनिवशिष्ट आगे आए महराज दश्रत को समझाया राम की शक्ति के बारे में प्रतग्या तोड़ने के संबंध में महर्शी विश्वमित्र के साथ रहने पर राजकुमार राम को होने वाले लाब के बारे में राजन आपको अपना वचन पूरा करना चाहिए रगुकुल की रीत यही है प्राण देकर भी आपके पूर्वजों ने वचन निभाया है आप राम की चिंता ना करें महर्शी के होते उनका कोई कुछ नहीं बिगार सकता महराज देशरत की चिंता कुछ कम हुई पर मन अप भी खिन्न था पुत्र विचोहों का दुख सभी तर्खों पर भारी पड़ रहा था गुरु वशिष्ट ने कहा महराज महर्शी विश्वामित्र सिद्ध पुरुशें तपस्वी हैं अनेक गुप्त विध्याओं के जानकार हैं वह कुछ सोचकर ही यहां आये हैं राम उनसे अनेक नई विध्याएं सीख सकेंगे आप राम को महर्शी विश्वामित्र के साथ जाने दें राम को उन्हीं सौंक दें दश्रत ने मुनी वशिष्ट के बात दुखी मन से स्वीकार कर ली लेकिन वह राम को अकेले नहीं भेजना चाहते थे उन्होंने विश्वामित्र से आग्रह किया कहा कि वे राम के साथ उनकी छोटे भाई लक्ष्मन को भी ले जाएं महर्शी विश्वामित्र ने महराज दश्रत का यह आग्रह स्वीकार कर लिया राम और लक्ष्मन को ततकाल दरबार में बुलाया गया महराज दश्रत ने उन्हें अपने निर्ने की सूचना दी दूनों भाईयों ने उसे सहर्ष स्वीकार कर लिया सिर जुका कर आदर सहित इसकी सूचना माता कोशल्या को दी गई बताया गया कि ये राम और लक्षमन वन जा रहे हैं महर्शी विश्वमित्र के साथ नितांत गंभीर माहौल में स्वस्ति वचन हुआ शंख द्वनी हुई नगाडे बजे महराज दश्रत ने भावक होकर दोनों पुत्रों का मस्तक जूम कर उन्हीं महर्शी को सौप दिया दोनों राजकुमार बिना विलंब किये महर्शी के साथ चल पड़े बीहड और भयानक जंगलों की ओर विश्वा मित्र आगे आगे चल रही थे राम उनकी पीछे थे लक्षमन राम से दो कदम पीछे अपने धनोच संभाले हुए पीट पर तोनी इर्बान थे कमर में तलवार लटकाए अब आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें ये फिर कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो सस्क्राइब करें और बेल आइकन को फ्रेज करें जिससे आपको मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलें थैंक यू बच्चो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में